जय हो। आज के Voice Note में आप सुनेंगे कि मेहनत करने की आदत आपको किस तरह से सुखी बना देती है। परिश्रम करते रहिए, बिना परिश्रम के आपको कुछ भी प्राप्त नहीं हो रहा है, है ना। तो और मेहनत का फल जो है हमेशा मिलता ही है, कभी भी बेकार नहीं जाता है। आइए सुनते हैं एक छोटी सी कहानी जिससे आपको एक शिक्षा मिलेगी। एक बार की बात है कि एक आदमी जो पेशे से दुकानदार था, बड़ा दुखी रहता था, क्योंकि उसका बेटा बहुत आलसी और गैर जिम्मेदार था। हमेशा दोस्तों के साथ मस्ती करता रहता था, जबकि वह अपने पुत्र को एक मेहनती इंसान बनाना चाहता था। वह काफी बार अपने पुत्र को डांटता था, लेकिन पुत्र उसकी बात पर ध्यान नहीं देता। एक दिन उसने अपने पुत्र से कहा कि आज तुम घर से बाहर जाओ और शाम तक कुछ अपनी मेहनत से कमा के लाओ, नहीं तो आज शाम को खाना नहीं मिलेगा। लड़का बहुत परेशान, बहुत परेशान हो गया। वह रोते हुए अपनी माँ के पास गया और उन्हें रोते हुए सारी बात उसने बता दी। माँ का दिल पसीज गया और उसने उसे एक सोने का सिक्का दिया और कहा कि जाओ और शाम को पिताजी को दिखा देना। लड़के ने वैसा ही किया। शाम को जब पिता ने पूछा कि क्या कमा के लाए हो, तो उसने वो सोने का सिक्का दिखा दिया। पिताजी ये देख करके सारी बात समझ गए और उन्होंने पुत्र से वो सिक्का छीन लिया और उसको बोला कि इसको ले जा और कुएं में डाल के आ जा। लड़के ने खुशी खुशी सिक्का कुएं में फेंक दिया। अगले दिन पिताजी ने मां को अपने मायके भेज दिया और लड़के को फिर से कमा के लाने के लिए कहा। इस बार लड़का रोते हुए बड़ी बहन के पास गया तो बहन ने 10 रुपए दे दिए। लड़के ने फिर शाम को पैसे लाकर पिताजी को दिखा दिए। पिताजी ने कहा जाकर कुएं में डाल दो। लड़के ने फिर डाल दिए। अब पिता ने बहन को भी उसके ससुराल भेज दिया और फिर लड़के से कमा के लाने के लिए कहा। अब तो लड़के के पास कोई दूसरा चारा था ही नहीं। वह रोता हुआ बाजार गया और वहां उसे एक सेठ ने कुछ लकड़ियां अपने घर ढोने के लिए कहा और कहा कि बदले में 2 रुपए मिलेंगे। लड़के ने लकड़ियां उठाई और सेठ के साथ चल पड़ा। रास्ते में चलते चलते उसके पैरों में छाले पड़ गए और हाथ पैर भी दर्द करने लगे। शाम को जब पिताजी को 2 रुपए दिखाए तो पिता ने फिर कहा कि बेटा इसको भी कुएं में डाल दो। लड़के को बड़ा गुस्सा आया और बोला कि मैंने इतनी मेहनत से पैसे कमाए हैं और आप कहते हैं कुएं में डाल दो।
पिता ने मुस्कुराते हुए कहा, बेटा यही तो मैं तुम्हें सिखाना चाहता था। तुमने सोने का सिक्का तो कुएं में फेंक दिया, लेकिन 2 रुपए फेंकने में तुम्हें डर लग रहा है, क्योंकि यही है तुम्हारी मेहनत की कमाई। अब की बार पिता ने दुकान की चाबी निकालकर बेटे के हाथ में दे दी और बोले कि आज वास्तव में तुम इसके लायक हुए हो, क्योंकि आज तुम्हें मेहनत का एहसास हो गया है। तो मेहनत का पैसा आदमी बर्बाद नहीं कर पाता है, और ऐसे ही अगर कमाने को मिल जाए तो बर्बाद कर देता है, है ना। तो परिश्रम का फल बहुत मीठा होता है, बहुत अच्छा होता है, इसे आप बहुत संभाल के रखते हैं। यही आज की कहानी का सार है। उम्मीद है आपको समझ में आया होगा। और बस आपका दिन मंगलमय हो, जीवन खुशियों से भरे, चारों तरफ आनंद ही आनंद की बरसात हो। जय हो। उठो, जागो, रियाज करो।